सो गाइस अभी मस्त तरीके से टमाटर को वॉश करके इसकी मशीन में खटाखट खटाखट स्लाइस की जा रही है। और ये देखिए वन बाय वन कई टमाटर की स्लाइस करके इसको एक ट्रे के अंदर अच्छी तरह से टमाटर को हर रो में बिछाया जाता है। और ये देखिए काफ़ी सारे टमाटर के bhajiya गाइस यहाँ पे पूरे दिन में बनते हैं। ये जो tamatar ka bhajiya है वो सूरत के डुमस में बन रहा है, साई bhajiya centre. और ये काफ़ी पुरानी शॉप है सूरत के अंदर। और ये देखिए ये एक चटनी रहती है, ग्रीन चटनी, जिसके अंदर हरी मिर्च, हरा लहसुन, अदरक और धनिया से ये बनी होती है। थोड़ी स्पाइसी रहती है। ग्रीन चटनी सभी टमाटर के स्लाइस के ऊपर लगाया जा रहा है। ये देखिए काफ़ी सारे टमाटर की स्लाइस के ऊपर चटनी को लगाया जा रहा है। और गाइस आपको बता दूं ये जो टमाटर bhajiya है वो खाने में काफ़ी स्वादिष्ट रहता है। सूरत के डुमस के अंदर ये टमाटर के bhajiya काफ़ी फेमस है। जो भी आता है वो टमाटर के bhajiya खा के ही जाता है। सो गाइस अगर आपको ये टमाटर के भजिए अच्छे लगते हो या कभी ट्राई किए हो तो ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। और ये देखिए पूरी ट्रे ऑलमोस्ट भर चुकी है। अभी ये प्रोसेस में इसको फ्राई किया जा रहा है। ये देखिए सभी स्लाइस को ये बेसन के बैटर के अंदर डिप किया जाता है और फाइनली बड़ी सी कढ़ाई के अंदर इसको फ्राई किया जाता है। और एक साथ तकरीबन दो केजी bhajiya यहाँ पे बनता है। ये देखिए काफ़ी अच्छी इसकी खुशबू भी आती है। रीज़न यही है कि ये जो ग्रीन चटनी रहती है ना वो काफ़ी बढ़िया रहती है। ग्रीन चटनी के अंदर अदरक और लहसुन का टेस्ट सच में लाजवाब रहता है। धीरे धीरे हौले हौले सभी टमाटर bhajiya को कढ़ाई में फ्राई किया जा रहा है। जब तक ये क्रिस्पी होता है तब तक इसे धीरे आंच पर ही फ्राई किया जाता है। सो गाइस ये टमाटर का bhajiya मानसून सीजन में सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन चाय के साथ रहता है। ये देखिए क्रिस्पी टमाटर का bhajiya फ्राई हो चुके हैं। और गाइस बता दूं इसकी जो खुशबू आ रही है ना सच में बहुत ही लाजवाब रहती है। काफ़ी ये क्रिस्पी रहता है टमाटर का bhajiya. सो गाइस मैं तो कहूँगा आप भी अगर सूरत के डुमस में आ रहे हो तो ये bhajiya ज़रूर ट्राई करें। ये शॉप सूरत में आई है, साई bhajiya centre, जो कि लोकेटेड है डुमस में। ये शॉप में टमाटर का bhajiya, रतालू कंद पूरी और पनीर का bhajiya भी मिलता है। और आपको बता दूं ये शॉप में bhajiya की वैरायटीज काफ़ी उम्दा रहती है। ये टमाटर का bhajiya बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट रहता है। थोड़ा स्पाइसी लगता है बट मानसून सीजन में ये खाने में काफ़ी बढ़िया रहता है। और फाइनल इसे कट करके प्लेट में सर्व किया जाता है। आप देख सकते हो इसके अंदर टमाटर की स्लाइस और हरी चटनी भी स्प्लिट की थी, वो भी आप देख सकते हो। काफ़ी बढ़िया ये रहता है खाने में, काफ़ी टेस्टी रहता है।